नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मिद करते हैं अच्छे होगे आज का एक छोटा सा टॉपिक रहने वाला है कि हम अपने वर्कशोप पे या जहां भी काम कर रहे हैं वहां पर अगर हमें वासर बनाना हो यानि कि लोहे का वासर बनाना हो तो हम कैसे बनाएंगे आज त्री चक्क Pixar को पर यसके उपर अगर उस चक के गुटके में कर चाट नहीं लगा हुआ है और आप को छोटा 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 काट नहों रुह करना हो तो कैसे हैं यह काफी हमपोर्ट हेपप ऐसा यstad कि मैं आप बताओं कि इसको क suprem पिछला सब्सक्राइब कर एगा जिप में क्या लेना है वासर बनाने के लिए एक रॉट की जरूर्वत पड़ेगी आई इस रॉट को देखते हैं तो आप देखेंगे यहां पे एक मेरे पास लोहे का रोड है यानि कि राउंड है यह 45 यानि कि 45 है और एक चोटा सा यह तुकड़ा जो है यह उसके बड़ा है यानि कि यह 10 मिलिमिटर बड़ा है पचास का यह कई बार हमारे वर्क्शोप में एंड पीस बच जाता है तो हम इ जाते हैं ये तरीका है लेकिन इसका जो अगर हम चोटा चोटा पीस कर लेंगे जैसे की इसको मालि यह दस है अगर हम चप्राइबन चप्राइब चलें निए पिछला इन बचुक्त यह तो रहा तो बाहर फिर और तो जो आफ साधे साथ आ जाए 10 ,9 पॉइंट कुछ आ जाए ऐसे आसकता है तो इसका भी solve करेंगे और आप काटके वासर बनाके भी दिखाएंगे और चेक करके भी आपको दिखाएंगे तो कैसा होता है जैसे कैसा वासर बनाओंगा मैं आपको दिखा दूझ जैसे आप अपने स्क्रीन क देख पा रहे होंगे यहां पर साइड में कि आपको वासर दिख रही होगी ऐसे वासर हम आपको आज बना के दिखाएंगे तो आईए इसे पहले टर्णिंग करके और कटिंग करेंगे कि तो हम आचुके हैं अपने ट्रू चक्क के उपर और आप जो मैं बता रहा था जैसे जोज लगा हुए गुट का है इसमें कट रहता है कट का कारण का है कि आखिसमें फट जाएगा तो सीधा हो जाएगा इसमें तो पूछ भी नहीं है ना लेकिन इसको कैसे सीधा करेंगे वह भी मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन पहले हम इसे बांद के टर्लिंग करेंगे और इसके अंदर जो आईडी साइज है उसके लिए हम डिल का यूज करेंगे जैसा कि आप देखेंगे कि मैंने इसे बांद लिया है अब हम इसमें हलका सा पट लगाएंगे फेस और हलका स सीधा हो जाए और जो हमें साइज का रिक्वाइड हो वह बनके त्यार हो जाए तो पहले हम इसका प्रेस कर लेते हैं एक साइड से स्पेस बिल्कुल सीधा होना चाहिए कि अगर आपके पास मार्जन हो या आपका जो डाय का रिक्वाइड हो आप वैसे डाय के उपर कट लगा सकते हैं मुझे बहुत कम है इसके उपर औल्ली पॉइंट टू का यह मैं कट लगाऊंगा अब जो मैंने फेस और ओड़ी कर लिया आभ हमें क्या चाहिए ड्रिल लगाना है इसके अंदर wenn I decided के लिए तुम मुझे ओंली ड्रिद करिक करूं और यहां वद्ल inan again के इक बना यानि कि बोर करें तो आप वार्ण सकते हैं और पूलेंट का इस्तमाल करते रहें ताकि आपका जो डिल वेट है वो सेफ रहेगा और बहुत ही आसानी से इसमें लग जाए अब जो हमारा इसके अंदर डिल कंप्लीट हो गया तो अब हमें इसे कटिंग करने जरूत पड़ी है तो कटिंग करने के लिए आप पार्टिंग है तो आप यूज़ करें मेरे पास है पर मेरे पास बैंड साब मशीन भी अवे लेवल है तो मैं बैंड से क्यों पर इसे कटिंग करूंगा ताकि मेरे काम थोड़ा फास्ट हो जैसा कि आप देखेंगे मेरे बैंड सा में यह जगह थोड़ा सा लंबाई इसका यह च्छोट तक चले की अभी कुल के अदो लिग का मेरे हाथों में आ चुका हम जैसा कि यह कटिंग हमारे हांतों में एक Free कर दिया है दूसरी साइड यह कटिंग है तो इसका हम ठीक करेंगे इसका जब हम ठीक करेंगे तो इधर कम बताएगा ज्यादा बताएगा इसको कैसे तो इसके लिए हम आ चुके हैं फिर से टू चक्के के उपर और यह जो फेस वाला हिस्सा है आपका इसको अंदर रखना आप अगर इसको इसको अंदर रखेंगे ऐसे और बांधेंगे जब चलाएंगे आउट होगा ना इसके लिए आपको एक ऐसा सर्फेस किया हुआ लेना ह होता है ताकि यह जो टक्कर है यह हमारे चक्के पर ठीक है और इसके उपर वो जो हमने फेस किया हुआ है यह जो हमने फेस किया हुआ है यह इसके उपर ऐसे लगेगा ताकि जो लगेगा और उसके बाद हम टाइट करके धीरे से इसको ऐसे निकाल लिए यह पिछला हिस्सा धरत आपका बिल्कुल सिदा हो गया कि देखिक ये जो पिछला इसा है आपका बिल्कुल सीदा हो गया क्यूंकि हमने इसका ये चक्क पे लगाया और इसके हेसित्र हमने यह वाला कर दिया अब आप इदर जो साइस बनाना है पटाफट बनाई है तो फाइनली हमें साइज रखना है वो देख लेते हैं तो हमने इसे लगबख फ्रेस्ट जो कर लिया है अब जित्रा चेक करते हैं क्या यह हमारा सही आ रहा है यह देखिए 11 रहना अब देखिए 11 रहना यह देखिए यह बिल्कुल तरीका सही है तो इसे हमें साइज जो बनाना है वो दस बनाना है तो एक बार दस भी बनाके चेक करेंगे अब हमें इसके उपर बहुत पर लगाएंगे और अब मशीन करते हैं बंद और फिर हम इसका जो ठीकने से देखते हैं क्या मेला जो दस का रिक्वाइड टा वो पूरा हुआ है यानि यह बिल्कुल आपके आँखों के सामने यह देखिए देखें डिशूअ कर के आहना अई दम कडाम कडाम आप देख सकते हैं यह बासर बनाने का तरीका है ठीक अगर आपके चकेंम नहीं है गुटके में नहीं तो आप ऐसे बना सकते हैं इसी तरीके से आप एक नहीं इस आप अने हो बना सकते हैं आप जितना फुर्гоisy आ委कुर कटा कटाएगा, आपको गुटके में कट लगाने की जरूरत नहीं है, गुटके खराब करने की जरूरत नहीं है, बहुत ही अच्छे तरीके से आपका ये काम हो जाएगा, तो उम्मिद करते हैं, आपको ये छोटा सा वासर बनाने का लोहिक वासर बनाने का ट्रिप आपको प पसंद आया है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाएं, फिर मिलेंगे किसी ऐसे ही मैदा टॉपी के साथ तब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत.